विश्व के सात सबसे खतरनाक Tourist attractions. नंबर सात, टियानमेन वोल्केनो बोर्डिंग। यह पर्यटकों के लिए एड्रेनालाइन के नशे की तरह है। यह बोर्डिंग एक्टिव वोल्केनो के ऊपर से की जाती है। यहाँ के स्टीप स्लोप से नीचे आने के लिए एक खास प्रकार की बोट बनाई जाती है और इसी के साथ पार्टिसिपेंट्स को भी प्रोटेक्टिव गियर पहनाई जाती है। इस स्लोप से नीचे जाते समय स्पीड 50 मीटर पर आवर तक होती है। यहाँ से वोल्केनो के ब्रेथटेकिंग व्यूज भी आप देख सकते हैं। यह दुनिया के कई एडवेंचर प्रेमियों की अपनी तरफ आकर्षित करता है। नंबर छः, boating at the Iguazu Falls. यहाँ पे आप इग्वाजू फॉल्स की नेचुरल ब्यूटी का आनंद ले सकते हैं। यहाँ पे बोटिंग करना एक रोमांचक और दिल दहला देने वाला अनुभव है। यहाँ पर बोटिंग करने के लिए स्पेशल तरीके की बोट्स बनवाई गई है। यहाँ से पानी उफनता हुआ आगे जाता है। जैसे जैसे बोट वाटरफॉल के करीब जाती है, वैसे ही आप पानी से बने हुए कोहरे में खो जाते हैं और पानी नीचे गिरने की जोरदार आवाज़ बहुत ज़्यादा रोमांच और डर पैदा करती है, जिससे आपको नेचर की ताकत का अंदाज होता है। नंबर पाँच, टायनमेन शान केबल कार। ये cable car Zhangjiajie national forest park के ऊपर बनवाई गई है। इस केबल कार से आप दिल दहला देने वाले नज़ारे देख सकते हैं। यह केबल कार डरावनी खाई से होकर गुजरती है। यहाँ से आप ऊंचे पहाड़ और जंगल का सुंदर नजरा देख सकते हैं। इस केबल कार के नाम कई विश्व रिकॉर्ड भी है, जिसमें सबसे लंबे और ऊंचे केबल कार होने का का विश्व रिकॉर्ड भी शामिल है। नंबर चार, cage of death Crocosaurus cove. यह एक खारेपनी में पाए जाने वाले क्रोकोडाइल से भरा हुआ पूल है, जिसमें लोगों को एक कांच के केज में बिठाकर इस पुल में छोड़ा जाता है। इस केज में से आप क्रोकोडाइल्स को बहुत नज़दीक से देख सकते हैं, जो जानलेवा और बहुत डरावना लगता है। नंबर तीन, क्लिफ डाइविंग एट क्वेब्राडा। इस क्लिफ के ऊपर से लोग नीचे बहते हुए पानी में छलांग लगते हैं। यह एक रोमांचक अनुभव है। यहाँ के डाइवर्स 35 मीटर से भी ज्यादा की ऊंचाई से इस पानी में छलांग लगते हैं। यहाँ छलांग लगाते वक्त डाइवर्स को आने वाली लहरों का ठीक से अंदाज लगाकर छलांग लगानी पड़ती है, जिसकी वजह से वो सेफ लैंडिंग कर सके। नंबर दो, rock climbing at El Capitan. USA के योसमाइट नेशनल पार्क में बसा ये माउंटेन ग्रेनाइट से बना हुआ है। यह माउंटेन क्लाइंबर्स के लिए बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग है।
विश्व के कई क्लाइंबर्स यहाँ क्लाइंबिंग करने के लिए आते हैं। ईद माउंटेन के ऊपर चढ़ने पर मानो क्लाइंबर्स की धड़कन रुक सी जाती है और इस ऊंचाई से काफी सुंदर और दिल दहला देने वाला नज़ारा दिखाई देता है। नंबर एक, mountain biking on death road Bolivia. यह रास्ता एंडीज पर्वत श्रृंखला से होकर गुजरता है। यह रास्ता काफी संकरा है और गहरी खाइया है। यहाँ का वातावरण बदलता रहता है, जिस वजह से यहाँ बाइकिंग करना और भी खतरनाक हो जाता है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट्स होने के कारण इस रोड को डेथ रोड नाम दिया गया है और इसी वजह से एडवेंचर प्रेमियों के लिए यह अट्रैक्शन बना हुआ है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।